Hello friends, welcome to Chawla Mantra YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है, आप इस वीडियो को अंत तक देखें। तो फ्रेंड्स, hp tet की नोटिफिकेशन आ चुकी है। चौबीस मई से आपके फॉर्म फिल होने जा रहे हैं और चार जुलाई से आपके hp tet के एग्ज़ाम जो हैं वो शुरू हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे आपको पता है कि किसी भी टेस्ट की तैयारी के लिए उसके ओल्ड क्वेश्चन पेपर जो होते हैं उनका काफ़ी ज़्यादा महत्व रहता है। तो इसी पर्पज़ से हम आपके लिए नवंबर 2020 का hp TET question paper with answer key लेके आए हैं। तो हमारे पास जो सबसे पहला रहेगा वो जीके पार्ट रहेगा। तो जैसे आपको पता है कि hp tet में जीके के 30 क्वेश्चन आते हैं और प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का होता है। तो मेरे पास है यहाँ पे फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं क्वेश्चन पेपर टेस्ट नवंबर 2020। तो मेरे पास है टेट आर्ट्स का सीरीज सी है मेरे पास। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन जीके का। तो पहला क्वेश्चन फ्रेंड्स आपके सामने है यहाँ पे। और फ्रेंड्स, जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दियो, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दियो, वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिएगा। तो पहला क्वेश्चन हमारे पास है जीके का, जनरल नॉलेज का 121 अनुच्छेद तीन सौ अट्ठासठ का संबंध किससे है? तो फ्रेंड जो इसका सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन ए, संविधान संशोधन से। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन है 122, नागालैंड के लोक नृत्य का नाम क्या है? तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा आपका ऑप्शन सी, चोंग। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 123, रुपए चिन्ह की रचना किसने की? तो इसका जो आंसर रहेगा वो है आपका ऑप्शन बी, उदय कुमार ने। क्वेश्चन नंबर 124, आशा की धातु किसे कहा जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन ए, यूरेनियम को। अगला क्वेश्चन देखते हैं 125, हाल ही में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का नाम बदलकर क्या रखा दिया गया है? तो जो इसका सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन बी, बदलाव। अगला क्वेश्चन देखते हैं 126, हिमाचल प्रदेश की सबसे उपजाऊ घाटी कौन सी है? तो जो इसका सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन बी, वल्ह घाटी। अगला क्वेश्चन देखते हैं 127, टांकरी क्या है? तो टांकरी जो इसका सही आंसर है वो है एक प्रकार की लिपि। ठीक है, ऑप्शन डी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है 128, हिमाचल प्रदेश व कुछ अन्य राज्यों में प्रचलित बेगार प्रथा से क्या तात्पर्य है? तो जो इसका सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन बी, मजदूरी दिए बिना जबरन कार्य करवाना। अगला क्वेश्चन देखते हैं 129, यहाँ पे वन ट्वेंटी नाइन है, नाहर शहर की स्थापना किसने की थी? तो जो इसका सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन डी करम प्रकाश ने। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं वन थर्टी। वन थर्टी है, मकोड़ी जोत किस जिले में स्थित है? तो जो इसका सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन ए कांगड़ा जिले में है आपकी मकोड़ी जोत। अगला क्वेश्चन है one thirty one, connecting India निम्नलिखित में से किसकी टैगलाइन है? तो जो इसका सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन डी बीएसएनएल। ठीक है, ऑप्शन डी बीएसएनएल के जो आपकी कनेक्टिंग इंडिया है निम्नलिखित में किसकी टैगलाइन है या बीएसएनएल की। अगला क्वेश्चन है वन थर्टी टू, सन 2019 में भारत का सर्वोच्च शांति काल वीरता पुरस्कार अशोक चक्र निम्नलिखित में से किसे मरणोपरांत प्रदान किया गया था? तो जो इसका सही आंसर है वो है आपका बी ऑप्शन नज़ीर अहमद बानी। अगला क्वेश्चन देखते हैं वन थर्टी थ्री, सर्वप्रथम नोबेल पुरस्कार किस वर्ष दिया गया? तो जो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन ए 1901 में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है वन थर्टी फोर, हिमाचल प्रदेश के प्राचीनतम निवासी कौन थे? तो जो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन ए कौल। अगला क्वेश्चन देखते हैं वन थर्टी फाइव, शब्द संक्षेप इरडा में डी किसे रिप्रेजेंट करता है? तो जो इसका सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन सी डेवलपमेंट। अगला क्वेश्चन देखते हैं वन थर्टी सिक्स, भारत की स्वतंत्रता के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? तो जो इसका सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन ए क्लीमेंट एटली। अगला क्वेश्चन देखते हैं वन थर्टी सेवन, पंचम वेद किस ग्रंथ को कहा जाता है? तो जिसका सही आंसर है वो है आपका बी ऑप्शन महाभारत को। अगला क्वेश्चन है वन थर्टी एट, मौलिक अधिकारों को किस देश के संविधान से लिया गया है? तो जो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन डी अमेरिका से। अगला क्वेश्चन है वन थर्टी नाइन, सात बहनी नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो जो इसका सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन ए पूर्वोत्तर के राज्य। अगला क्वेश्चन है वन फोर्टी, पठार से क्या अभिप्राय है? तो जो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन ए पहाड़ों से आवृत जमीन। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन है वन फोर्टी वन, हिमाचल प्रदेश राज्य सड़क परिवहन द्वारा ग्रीन कार्ड धारकों को एचआरटीसी बसों में कि, कितने प्रतिशत की छूट दी जाती है? तो जिस इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए ट्वेंटी फाइव प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है वन वन फोर्टी टू, हिमाचल प्रदेश में लोक मित्र केंद्र निम्नलिखित में से कौन सा काम करते हैं? तो जिसका सही आंसर है वो उपरोक्त सभी है, ऑप्शन ए है बिजली के बिल जमा करवाना, बी ऑप्शन पानी के बिल जमा करवाना, सी ऑप्शन जमाबंदी की प्रतिलिपि निकालना। तो ये जो सारे हैं ये ऑप्शन डी सही है, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं 143, हाटकोटी निचार और सराहन के बीच क्या समानता पाई जाती है? तो जो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन सी देवी की पूजा का स्थान। अगला क्वेश्चन है 144, क्यांग बाक्यांग और वन्यागंचू किस जिले के नृत्य हैं? तो जो इसका सही आंसर रहेगा वो है ऑप्शन ए किन्नौर। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं 145, कल्याण से सोना सोनालिका और आर आर ट्वेंटी वन किस फसल की किस्में हैं? आर आर इक्कीस किस फस, किस फसल की किस्में हैं? जो इसका सही आंसर रहेगा वो है ऑप्शन ए गेहूं। अगला क्वेश्चन देखते हैं 146, भारतीय करेंसी नोटों के पिछले भाग पर कितनी भाषाएं मुद्रित होती हैं? तो जो इसका सही आंसर रहेगा वो है ऑप्शन डी पंद्रह। ठीक है, अगला क्वेश्चन है 147, मेक इन इंडिया का लोगो क्या है? तो जिसका सही आंसर है वो है ऑप्शन डी शेर। ठीक है, अगला क्वेश्चन है 148, किस महाद्वीप से तीनों काल्पनिक रेखाएं कर्क रेखा, मकर रेखा और विषुवत रेखा गुजरती है? तो जो इसका सही आंसर रहेगा वो है ऑप्शन ए अफ्रीका। अगला क्वेश्चन देखते हैं 149, 149 क्वेश्चन है एलईडी का पूर्ण रूप क्या है? तो जो इसका सही आंसर रहेगा वो है option A light emitting diode. ठीक है, अगला क्वेश्चन है 150, भारत में वस्तु और सेवा कर कब शुरू किया गया? तो जो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन सी एक जुलाई 2017। तो फ्रेंड ये थे एच पी जी के के तीस क्वेश्चन जो आपके नवंबर 2020 hp tet में आए हुए थे। और फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो आपको जल्द देखने को मिलेगी, तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दियो। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और इसकी पीडीएफ आपको फ्रेंड्स टेलीग्राम में मिल जाएगी, टेलीग्राम भी ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो बाय फ्रेंड्स, जल्द ही मिलेंगे अगली वीडियो के साथ।